हेलो बच्चों, क्वेश्चन पढ़ते हैं। फाइंड इंटीग्रेशन ऑफ, ये एक अजीब से नंबर का इंटीग्रेशन करना है। की कॉन्सेप्ट समझते हैं। हाँ, आपको यहाँ पे पता होना चाहिए एक तो secant x into tan x का इंटीग्रेशन, ये इसका आंसर होता है सीकेंट एक्स प्लस सी। और एक आपको पता होना चाहिए cosec x into cot x का इंटीग्रेशन, वो होता है minus cosec x plus c, है ना। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। एक काम करते हैं, दोनों से अलग-अलग डिवाइड कर देते हैं, है ना। साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स को दोनों न्यूमरेटर्स, न्यूमरेटर में दो टर्म है, दोनों टर्म के नीचे अलग-अलग कर देते हैं। Sine square x cos square x d x integration और ये ब्रैकेट, राइट, कैंसिल करते हैं। देखो साइन स्क्वायर यहाँ पे स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, सिमिलरली कॉस स्क्वायर यहाँ पे कॉस स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, एक कॉस बचेगा ऊपर। इधर आप ध्यान से देखो, एक साइन अपॉन कॉस ले लेंगे तो वो टेन बन जाएगा और दूसरा जो वन अपॉन कॉस है वो सीकेंट बन जाएगा, प्लस इधर दूसरे टर्म में एक कॉस अपॉन साइन तो बन जाएगा कॉट और दूसरा वन अपॉन साइन बन जाएगा कोसेक। तो ये मैं यहाँ पे थोड़ा सा अलग से भी लिख के बता देता हूँ। जैसे फर्स्ट टर्म में साइन अपॉन कॉस स्क्वायर था तो बन गया sine upon cos into one upon cos, ये आ गया टेन और ये आ गया secant, right. Similarly second term में कॉस अपॉन साइन स्क्वायर था तो बन गया cos upon sine into one upon sine, ये आ जाएगा कॉट और ये आ जाएगा कोसेक। तो इंटीग्रेशन कर देते हैं, पहले वाले का आएगा सीकेंट एक्स और दूसरे वाले का minus cosec x plus c. This is our answer. Thank you.